आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is identify gametes A, B and C respectively. तो यहाँ पे हमें क्या करना है, ए, बी और सी यहाँ पे gametes का डायग्राम हमको दे रखा है। अब मैं, हमें आइडेंटिफाई करना है कि ये हेटेरोगैमेट्स हैं, आइसोगैमेट्स हैं या फिर होमोगैमेट्स हैं। तो आइए यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले देखिए कि जो होमोगैमेट्स होते हैं, जो आपके होमोगैमेट्स हैं, ठीक है, उसके अंदर क्या होते हैं कि जो मेल एंड फीमेल गैमेट है, ठीक है, जो आपके मेल एंड फीमेल gametes हैं वो बिल्कुल एक दूसरे के आइडेंटिकल दिखते हैं। मॉर्फोलॉजिकली एक दूसरे के बिल्कुल कैसे होते हैं, सेम होते हैं, या फिर कह सकते हैं हम लोग आइडेंटिकल होते हैं। और ऐसे gametes को हम क्या कहते हैं, या तो हम कह सकते हैं होमोगैमेट्स, और होमोगैमेट्स को हम आइसोगैमेट्स भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, आइसोगैमेट्स भी हम होमोगैमेट्स को कह सकते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन ए के अंदर देखिए आप लोग, या फिर इस ए के अंदर देखिए, ए का जो डायग्राम है इसके अंदर जो दोनों गैमेट हैं वो एक दूसरे के बिल्कुल आइडेंटिकल हैं, हम लोग मेल और फीमेल में डिफरेंस नहीं कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो ए है, ए है वो कैसा, किस टाइप का गैमेट है, या तो वो होमोगैमेट्स है या फिर वो आइसोगैमेट्स है। फिर हम बात करें बी के बारे में, तो बी के अंदर देखिए कि जो आपका मेल गैमेट है वो काफ़ी छोटा है और जो फीमेल गैमेट है वो काफ़ी बड़ा है। तो इस तरीके से हम लोग कह सकते हैं कि बी जो है वो किस टाइप का हो गया, हेटेरोगैमेट टाइप का हो गया। किसका टाइप, किस टाइप का हो गया, हेटेरोगैमेट टाइप का हो गया। फिर हम बात करते हैं सी के बारे में। सी के अंदर देखिए मेल गैमेट जो है यहाँ पे इस टाइप में है और फीमेल गैमेट इस टाइप में दे रखा है। मेल गैमेट मोटाइल होता है, फीमेल गैमेट नॉन मोटाइल होता है। तो ये भी सी भी जो है वो है वो एक दूसरे के आइडेंटिकल नजर नहीं आ रहे हैं। हम लोग इजीली मेल और फीमेल गैमेट के अंदर डिस्टिंग्विश कर सकते हैं, उनके अंदर डिफर पैदा कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग को मालूम है कि सी जो हो जाएगा वो भी कैसा हो जाएगा, हेटेरोगैमेट टाइप का गैमेट हो जाएगा, ठीक है। तो देख लेते हैं हम लोग, A is homo, B is hetero and C is also hetero. तो ऑप्शन फोर में दे रखा है बिल्कुल सेम टू सेम कि ए जो है वो कैसा है, होमो या फिर आइसोगैमेट्स है, और बी और सी जो है वो क्या है, हेटेरोगैमेट्स है और वो भी हेटेरोगैमेट्स है। तो option four will be the correct answer for this question.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।